अगर आपको अपने biceps का size बढ़ाना है तो आपको यह ensure करना पड़ेगा कि आपने सारी exercise को proper form, proper tempo और proper range of motion से कर रहे हैं maximum लोग जो biceps करते वक्त गलती करते हैं वो यह है कि जब भी वो bottom part पे आते हैं वो अपने arm को fully extend ही नहीं करते हैं कि वो जैसे वो अपना range of motion घटा लेते हैं अभी recently की study हुई थी इसमें participants को दो group में divide कर दिया गया इन दोनों group को preacher curl करने को बोला गया पर जो पहला group था उसने preacher curl bottom half पे किया और जूसरे group ने preacher curl top half पे किया पांच हफतों के study के बाद ये पाया गया कि जो group bottom half preacher curl करता था उसमें 2.6 time सादा muscle growth हुई है as compared उस group के जो top half preacher curl करता था तो study भी इस जिसको support करती है कि maximum muscle growth आपके bottom part पे होती है इसलिए जब भी आप biceps करें चाहे biceps कल हो चाहे dumbbell कल हो चाहे preacher कल हो आप bottom position के आते वक्त अपने आम को fully extend करें